नमस्कार, YouTube channel anuniverse22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे psychrometric process, cooling and dehumidification के बारे में। इससे पहले हमने वीडियो में डिस्कस किया था COOLING, सेंसिबल COOLING क्या है और DEHUMIDIFICATION क्या है। आज ये कॉम्बिनेशन है COOLING AND DEHUMIDIFICATION का। COOLING बेसिकली होती है कि हमें एयर का जो टेम्परेचर है उसको कम करना है, लेकिन स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी हमारी चेंज नहीं होती। और DEHUMIDIFICATION वो प्रोसेस होती है जिसमें मॉइस्चर हमारे रिमूव हो जाते हैं लेकिन ड्राई बल्ब टेम्परेचर हमारा चेंज नहीं होता। लेकिन आज इस प्रोसेस को हम डिस्कस करेंगे। इस प्रोसेस को COOLING AND DEHUMIDIFICATION को बेसिकली गर्मियों में किया जाता है एयर कंडीशनिंग के दौरान, जिसमें हवा को ठंडा करना होता है और डीह्यूमिडिफाई करना होता है। इस प्रोसेस में क्या होता है कि हमारे पास एक कोयल है, ये हमारे पास सिस्टम है कि हमारे पास एयर यहाँ पे अवेलेबल है जिसका टेम्परेचर टी डी वन टेम्परेचर है, और ये COOLING कोयल है जिसके अंदर से रेफ्रिजरेंट फ्लो करता है। तो सबसे पहले मान लिया कि मेरे पास जो कंडीशन है वो आइडियल कंडीशंस हैं और ये एक साइक्रोमेट्री चार्ट हमारे पास है, इस पर हम प्रोसेस को प्लॉट करेंगे। सबसे पहले जो टी डी वन टेम्परेचर है वो ड्राई बल्ब टेम्परेचर है जो हवा एंटर करेगी कोयल के अंदर, और जो कोयल का टेम्परेचर है वो टी डी थ्री टेम्परेचर है, और इसको इफेक्टिव सरफेस टेम्परेचर भी कहते हैं और इसको ए डी पी भी कहते हैं। ए डी पी होता है एपरेटस ड्यू पॉइंट, और जो टी डी थ्री है वो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से कम होता है। इसको कम करने का रीज़न ये है कि जो हवा के अंदर मॉइस्चर अवेलेबल है वो कंडेंस होकर लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएं और हवा को हवा से अलग हो जाएं। और जो हमारे पास एयर आउट होगी यहाँ पे, वो हमारे पास उसका जो टेम्परेचर होगा वो टी डी थ्री और ए डी पी के इक्वल होगा आइडियल कंडीशन के केस में। और कोई भी एयर का ऐसा पोर्शन हमारा बाईपास होके नहीं जाएगा, सारी जो एयर है COOLING कोयल के थ्रू ही जाएगी। ये आइडियल कंडीशन में होगा। अगर ऐसी प्रोसेस होती है तो हम कह सकते हैं कि जब मॉइस्ट एयर को हम कोयल से पास करवाएंगे और इसका जो टेम्परेचर है ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से नीचे है, तो मॉइस्ट एयर के अंदर जो भी हमारे पास मॉइस्चर अवेलेबल हैं वो कंडेंस हो जाएंगे, कंडेंस होके वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएंगे। और इस दौरान क्या होगा कि हमारे पास टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी रेशियो दोनों कम हो जाएंगे, लेकिन रिलेटिव ह्यूमिडिटी वो बढ़ जाएगी। अब यहाँ पे प्रोसेस देखता हूँ मैं कि एक से दो, ये वो प्रोसेस है हमारे पास कि यहाँ पे COOLING हो रही है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कांस्टेंट है, और यहाँ पे ये जो लाइन है सैचुरेशन कर्व की लाइन है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी यहाँ पे सौ परसेंट होती है, और ये पॉइंट हमारे पास पहला ड्यू पॉइंट हमारे पास है। उसके बाद क्या होगा, DEHUMIDIFICATION होगा, हमारे पास टेम्परेचर जो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है वो कम हो गई है, और ये थर्ड पॉइंट है, क्योंकि ये वो थर्ड पॉइंट है जो कोयल का टेम्परेचर और जो हवा हमें मिलेगी उसका टेम्परेचर भी इसी टेम्परेचर के इक्वल होगा। और मैं कह सकता हूँ कि आउटलेट एयर का टेम्परेचर और COOLING एयर का टेम्परेचर वो टी डी थ्री के बराबर होगा और वो एपरेटस ड्यू पॉइंट होगा।
लेकिन ये आइडियल कंडीशन है, ये चीज़ें पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो COOLING कोयल है इसकी इनएफिशिएंसी की वजह से हमें इस तरह का ग्राफ नहीं मिलता जब हम एक्चुअल प्रैक्टिस की बात करेंगे। क्योंकि एक्चुअल प्रैक्टिस में क्या है कि हवा का कुछ पोर्शन कोयल को टच किए बिना बाईपास होके चला जाता है, और जो हमें बाद में आउटलेट पे हवा मिलने वाली है वो जो हवा पास हुई है COOLING कोयल से और जो बाईपास होके हवा गई है वो दोनों का मिक्सचर मिलेगा, और वो जो मिक्सचर का जो टेम्परेचर होगा वो टी डी थ्री टेम्परेचर से ज़्यादा होगा और टी डी वन टेम्परेचर से कम होगा। और यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि अगर हम एक्चुअल प्रैक्टिस में ऐसा नहीं होता जो हमारे पास इस साइक्रोमेट्री चार्ट में हुआ है, क्योंकि इस दौरान ये चीज़ें डिपेंड करती है कि किस टाइप की प्रोसेस है, हमारे कोल्ड सरफेस का साइज़ क्या है, इसका सरफेस टेम्परेचर कितना है, हमारी फ्लो कंडीशंस क्या हैं, क्योंकि इसमें हवा का कंप्लीट सैचुरेशन नहीं होगा एक्चुअल प्रैक्टिस में। और जब मैं डिस्कस करता हूँ अब एक्चुअल प्रैक्टिस के बारे में, क्योंकि कुछ हवा का पोर्शन बाईपास कर गया, हमें हमारे जो हवा यहाँ यहाँ पे जो हवा मिली है वो मिक्सचर है जिसका टेम्परेचर इस टेम्परेचर से थोड़ा ज़्यादा है लेकिन टी डी वन से कम है। तो इसके लिए हम इसको प्लॉट करेंगे साइक्रोमेट्री चार्ट पे। ये दूसरा साइक्रोमेट्री चार्ट है, ये एक्चुअल कंडीशंस के लिए है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि हमारे पास दो पॉइंट्स तो पहले ही अवेलेबल हैं। पहला पॉइंट ये वो पॉइंट है जिस पॉइंट जिसमें हवा हमारी एंटर करती है जिस टेम्परेचर पे टी डी वन टेम्परेचर है, और थर्ड पॉइंट वो पॉइंट है जो कोयल का सरफेस टेम्परेचर है जो टी डी थ्री है और ए डी पी है, एपरेटस ड्यू पॉइंट। तो मैं कह सकता हूँ कि मैंने फर्स्ट और थर्ड को मिला दिया है, तो इन दोनों को स्ट्रेट लाइन पे मिला दिया है, तो कहीं ना कहीं क्योंकि वो एक से कम होगा और थ्री से ज़्यादा होगा आउटलेट पे, तो मैं कह सकता हूँ एक और तीन लाइन पे कहीं ना कहीं कोई ऐसा पॉइंट मेरे को मिलेगा जिसको मैं मान सकता हूँ कि वो आउटलेट एयर का टेम्परेचर है, और मैंने मान लिया कि वो फोर्थ पॉइंट है कि ये पॉइंट नंबर चार मेरे पास आउटलेट हवा का टेम्परेचर है। लेकिन एक्चुअल में क्या होता है कि एक कर्व लाइन होती है, हमने इसको एक स्ट्रेट लाइन मान लिया है। स्ट्रेट लाइन इसलिए माना है सिंप्लिसिटी के लिए, क्योंकि इसको एनालाइज करना आसान हो जाएगा। दूसरी बात, जो साइक्रोमेट्रिक जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी कैलकुलेशन के लिए सिर्फ जो एंड पॉइंट्स हैं वही इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए एक और चार मेरे पास दो पॉइंट्स हैं हमारे पास। ये इनलेट हवा का टेम्परेचर है, ये आउटलेट हवा का टेम्परेचर है, ये सरफेस कोयल का टेम्परेचर है। तो उसके बाद क्या है कि जो लाइन मेरे पास है एक से चार, ये COOLING और DEHUMIDIFICATION जो एक्चुअल हुए हैं, एक्चुअल COOLING और DEHUMIDIFICATION को ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इसके लिए क्या होगा कि एक से चार पे आने के लिए ये कुछ पाथ को फॉलो करेंगे कि एक से पी पे आएंगे और पी से चार पे जाएंगे। जब एक से पी की तरफ हम आएंगे, ये प्रोसेस अगर हम देखें, यहाँ पे क्या हो रहा है कि मेरी जो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है वो कम हो रही है।
लेकिन टेम्परेचर मेरा कांस्टेंट है। तो ये क्या प्रोसेस होती है? ये प्रोसेस होती है DEHUMIDIFICATION. तो मैं कह सकता हूँ कि जो प्रोसेस एक से पी तक है वो DEHUMIDIFICATION प्रोसेस है, और इस दौरान मेरी जो लेटेंट हीट है वो हीट हमारी रिमूव होती है, क्योंकि इस दौरान जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रहता है लेकिन मॉइस्चर कंटेंट हमारे चेंज हो जाते हैं। उसके बाद जो पी से फोर की प्रोसेस है ये मेरे पास सेंसिबल COOLING की प्रोसेस होती है। इस दौरान क्या होगा कि जो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है वो मेरी रिमूव होगी और हमारा जो टेम्परेचर है वो चेंज हो जाएगा, लेकिन स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कांस्टेंट रहेगी, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी हमारी चेंज नहीं होगी। तो उसके बाद क्या है कि जो लाइन हमारे पास है, जो लाइन एक से चार है, ये जो एंटरिंग एयर पॉइंट हमारे पास फर्स्ट पॉइंट है और जो ए डी पी पॉइंट थ्री है इनको ये ज्वाइन कर रहा है, और इस लाइन को हम सेंसिबल हीट फैक्टर लाइन भी कहते हैं। तो इस तरह से हम प्लॉट करेंगे। यहाँ पे एंथैल्पी एंथैल्पी का स्केल है। अब मेरे पास तीन पॉइंट हैं, पॉइंट वन, पॉइंट पी और पॉइंट फोर। यहाँ से तीन पॉइंट्स में मेरे पास एंथैल्पी आ जाएगी। फर्स्ट पॉइंट पे H one enthalpy, P point पे एच पी एंथैल्पी और फोर पॉइंट पे एच फोर एंथैल्पी। अब यहाँ पे क्या है कि मेरे पास दो लेटेंट ही, एक लेटेंट हीट है एक से पी तक जो रिमूव हुई है, और पी से फोर तक सेंसिबल हीट है जो रिमूव हुई है। एक से पी पे क्या हुआ, H one minus H P, और पी से फोर पे H P minus H four, और ये सारी मेरे पास टोटल हीट है। और जब COOLING और DEHUMIDIFICATION की बात करते हैं तो हम यहाँ टोटल जो हीट रिमूव होगी एयर से उसको हम फाइंड आउट कर सकते हैं। टोटल हीट क्या होगी, H one minus H four, और वो जो सम होगा किसका, वो सेंसिबल हीट और लेटेंट हीट का सम होगा। वैसे तो that is equal to H one minus H four, लेकिन इसको मैं लिखता हूँ जो, जो टोटल हीट है वो sensible heat plus latent heat के इक्वल होगा। अगर हम यहाँ पे देखें इसको, H one minus H four ये टोटल हीट है, और ये latent heat plus sensible heat होगा। लेटेंट हीट हमारे किसके इक्वल है, H one minus H P, और sensible heat plus H P minus H four, H P से एच पी कैंसिल आउट हो गया और हमें, और हमारे पास H one minus H four ही बचा। उसके बाद एक टर्म होती है COOLING AND DEHUMIDIFICATION के दौरान, सेंसिबल हीट फैक्टर, जिसको एस एच एफ से डिनोट करते हैं, और इसको सेंसिबल हीट रेशो भी कहते हैं। जो सेंसिबल हीट फैक्टर है वो रेशो होती है सेंसिबल हीट की और टोटल हीट की, और जो टोटल हीट है वो सम होता है सेंसिबल हीट और लेटेंट हीट का। सेंसिबल हीट क्या है हमारे पास, अगर हम यहाँ से देखें वो है H P minus H four, वो हमने लिख दिया है। फिर नीचे लिखते हैं S H sensible heat H P minus H four plus latent heat वो है H one minus H P, H one minus H P, H P से एच पी कैंसिल आउट हो गया। जो सेंसिबल हीट फैक्टर हमारे पास वो है H P minus H four divide by H one minus H four, ये सेंसिबल हीट फैक्टर है।
उसके बाद अगर मैं बाईपास फैक्टर की बात करता हूँ, बाईपास फैक्टर अगर मैं इस लाइन से कैलकुलेट करना चाहूँ जो वन, फोर और थ्री की लाइन है मेरे पास, तो यहाँ से जो बाईपास फैक्टर हमारे पास आएगा, मैं डायरेक्ट इसको लिख दूंगा यहाँ पे बाईपास फैक्टर, इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, वो हमारे पास होगा T D four minus T D three divide by T D one minus T D three, इसके इक्वल होगा। और मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि T D four minus A D P, क्योंकि जो टी डी थ्री है वो एपरेटस ड्यू पॉइंट है, और that is T D one minus A D P भी लिख सकता हूँ इसकी जगह पे, A D P apparatus dew point है। सो फ्रेंड्स, आज हमने इस वीडियो में डिस्कस किया COOLING AND DEHUMIDIFICATION PROCESS के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं ट्विटर पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे अपने फ्रेंड्स और स्टूडेंट्स के साथ। और anuniverse22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन और एनकरेजमेंट मिलता है, और जिससे हम अपने काम को और बेहतर तरीके से करने की कोशिश करते हैं। Thanks for watching, have a nice day.